देश में पांच राज्यों में होने वाले विधान सभा और अगले साल लोकसभा चुनाव को देखते हुए मोधी सरकार संगठन में बड़े बदलाव करने जा रही है पीम नरेन मुधी ने सोमवार को प्रगती मिदान के कन्विंशन सेंटर में मंत्री मंडल सायोग्य के साथ पांच घंडे लंबी बेठक की उत्तर प्रदेश राजिस्तान करनाटक जैसे राज्यों में कुछ केंदरी मंत्रियों को संगठन के काम में लगाने का फैसला पार्टे ने लिया है वहीं धर्मेंद्र प्रदान प्यूश गोईल और भुपेंद्र यादरों को लोकसवा चुनाओ के लिहास से राज्यों में बड़ी जिम्मेदारी देने की तैयारी है पीएम ने मजा के अंदाज में ये भी कहा कि जनता की सेवा का संकल्प हो तो उसे पूरा करने के लिए किसी पत की जरुरत नहीं माना जाराय की संगठन और सरकार में शामिल कुछ लोगों के लिए है संके थे कि उन्होंने पत पर रहते वे जन्हित के क्या क्या काम किये हैं बेटक के बाद पीएम ने सोशल मीडिया पर बताया कि बेटक में कई सार तक मुद्दो पर चर्चा हुई भाजपा च्छ राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष बदलने जा रही है मध्यप्रदेश जारकन, पंजाब, तेलगाना, करनाटक और गुजरात के नए भाजपा अध्यक्ष के नामों का एलान पार्टी कभी भी कर सकती है मध्यप्रदेश के वीडी शर्मा को बदलने की तैयारी है करनाटक में केंदरी राज मंतरी शोबा करन जलाजिक को जिम्मेदारी मिल सकती है तेलगाना में केंदरी मंतरी जी, किशन, रेड़ी भाजपा अध्यक्ष बन सकते हैं पंजाब जारकन गुजराद में भी नए प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाएंगे गुजराद के प्रदेश अध्यक्ष सी और पार्टिल को केंदरी भाशपा में महदपून जिम्मेदारी के साथ लाने की बात हुई प्रदेश अध्यक्षों के अलावा उत्तर प्रदेश राजिस्तान करनाटक जिसे राज्यों में कुछ केंदरी मंत्रियों को संगठन के काम में लगाने का फैसला पार्टी ने लिया है सुत्रों का कहना है कि छहराज्यों में नए प्रदिश अध्यक्ष बनाने का फैसला पार्टी कर चुकी है पुराने अध्यक्षों के लिए नई जिमेदारी तैक ही जा रही है उन्हें संगठन दूसरी क्या जिमेदारी दी जाए इसी कमोबेश रूप से अंतिम रूप दे दिया गया है माना जा रहा है कि केंद्री मंत्री परिशत की सोंबार को ही बेठक में ये तैक क्या गया है कि नए प्रदिश अध्यक्ष के नामों की घुशना कब की जाएगी बिन मंत्रालयों के कामकाच को लेकर पीएम ने खुशी जायर की